इस presentation का topic है organisms and populations part 1 major biomes and abiotic factors सबसे पहले इस term का मतलब समझते हैं biome तो biome का मतलब होता है किसी particular area में जितने भी तरह के ecosystems present है terrestrial ecosystem जो land पे मिलेगा, aquatic ecosystem जो पानी में होगा और aerial जो air ecosystem होगा, जैसे हम किसी forest की study कर रहे है तो forest पे land भी है, कोई river, pond, lake भी है और जो हवा में, जो aerial ecosystems होगे जब इन सभी तरह की ecosystems को हम collectively study करते हैं किसी एक particular area की, तो हम उसे term देते हैं biome तो थोड़ी से पहले geography revise करवा दें आपको ताकि ये topic समझना बहुत आसान हो जाए क्योंकि जब हम organisms की बात करते हैं, populations की बात करते हैं तो थोड़ा सा हमें geography का area भी होना चाहिए तो ये एक class 6 का ये एक diagram है, हम standard 6 में सिखाते हैं इस diagram को तो ये equator हो गया और इधर northern hemisphere में ये एक imaginary line जिसे हम tropic of cancer कहते हैं और southern hemisphere में tropic of capricorn तो tropic of capricorn और tropic of cancer इस पूरे जो area ये जो इतना area कवर करता है अर्थ का इसे हम tropical zone कहते हैं और northern hemisphere में tropic of cancer और Arctic circle के बीच का area और southern hemisphere में tropic of capricorn और Antarctic circle के बीच के area को हम temperate zone कहते हैं और यहाँ पे सबसे उपर इधर north pole की तरफ ये polar zone और इधर south pole की तरफ ये भी polar zone तो इस तरह ऐसे हम पूरी अर्थ को तीन बहुती broad zones में divide करते हैं अब जो tropical जो हमारा area है अर्थ का तो यहाँ पर हम further इसको हम divide करेंगे depend करेगा कि किस area में कितनी बारिश होती है तो यहाँ पर हमने बहुत ही major biome दिखाई हुए हैं पूरी दुनिया में जिस तरह के biome पाई जाते हैं तो हमने बहुत ही major biome इस diagram में दिखाई हुए हैं तो यह जो biome हम distribute करते हैं उनमें हम दो factors को consider करते हैं दो जो बहुत important factors है temperature of that particular area और वहाँ पर बारिश कितनी हो रही है availability of water तो हमें पता है कि tropical zones में तो जो zone है वहाँ पर temperature high होता है लेकिन इस tropical zone में भी बारिश किसी area में बहुत कम हो रही है तो किसी area में बहुत जादा हो रही है तो हम यहाँ पर केवल अभी यह tropical area की बात करते हैं तो तीन तरह के biome हमें tropical area में देखने को मिलेंगे desert, sawanah, जो grassland होती है और rain forest तो जहाँ tropical reason में जहाँ पर बहुत ही कम बारिश होगी बहाँ desert बने गए जैसे सहारा desert याद कर लीजे जो आफरीका continent में पाया जाता है यह sawanah grassland जहाँ पर moderate बारिश होती है ना बहुत कम ना बहुत जादा तो tropical reason में ऐसे जगह हैं जहाँ पर moderate बारिश होती है तो जो grassland होंगे तो उन्हें हम sawanah grassland कहते हैं और फिर rain forest सबसे अच्छा example है Amazon forest यह Amazon सबसे घने forest है दुनिया के जो इसकी South America में tropical reason में पाय जाते हैं तो इस तरह से हम biomes को distribute करते हैं उन्हें classify करते हैं फिर यहाँ पर इस diagram में देखे तो जैसे से यहाँ उपर की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पर temperature कम होता जा रहा है तो यह temperate तो जो temperate जो reason है हमारा यह हाँ पर हमने बताया है यह northern temperature reason है और यह Southern temperature यहाँ पर temperature कम है लेकिन कुछ region ऐसे है जहां बहुत पानी बरस रहा है कुछ region ऐसे हैं जहां कम पानी बरस रहा है तो accordingly ओलराय वो कुर्ण के Cinaryplace करने इंडिया om hrona यहाल चैसार तो और उसी तरह से लदाख जो हमारी इंडिया में पाये जाता है ह। हो बहुत के हां कि एक पानी श问题 काम बरस्ता है और उसे बैसे जो North America है, यहां पर जो Grasslands पाया जाते हैं, टेमपरेट ग्रास्लेंड्स जो होते हैं, उनने Prairie Grasslands बोलते हैं, Prairies, जरूर नाम सुनाँगा आपने, और उसी तरह से Temperate Zones में जहां पर बहुत ज्यादा बारिश होती है, तो वो Temperate Forest बनाते हैं. फिर यहां पर Arctic जो Circle है यहां पर तो उपर की तरफ यह वाला, इसे हम Sub-Arctic Reason भी कहते हैं यहां पर, तो यहां पर बहुत ही कम Temperature हो जाता है इन Reasons में, तो उन्हें टैगा बोलते हैं, और जो बिलकुल polar reasons होते हैं उन्हें टुन्रा बोलते हैं थोड़ा सा revise कराने से topic को समझना बहुत आसान हो जाएगा हाला कि यह 6th और 7th standard की geography है लेकिन topic को समझने में बहुत आसानी हो जाएगी जो हमारे कुछ बायोम्स ऐसे हैं जो हमारे discussion में भी आगे involve होंगे तो सबसे पहले तो यह सहारा desert हो गया जो आफरीका continent में पाया जाता है तो अब यह सब बातें अभी हमने discuss करी हैं और यह सवाना grassland और इधर यह Amazon forest तो यह तीन तरह के बायोम हमें tropical reason में देखने को मिलते हैं depending on the temperature and availability of water फिर यह गोपी desert हो गया यह cold desert होता है और यह prairie grasslands यह जो यह पर पीच कलर का यह दिखाया हो यह prairie grassland है नौर्थ अमेरिका के और temperate जो forest है यह green color के हैं बारिश खूब होती है और temperature कम है तो यह temperate forest है और फिर यह Siberia तो रशिया का यह बहुत ही ठंडा इलाका होता है Siberia क्योंकि अभी आगे discussion में यह term आएगा तो बिल्कुल clarity हो जाए कि यह particular कौन से जगह की बात हो रही है मैप पे तो यह Siberia हो गया और यहाँ पर यह Antarctic reason है जहाँ पर पेंगविन्स पाए जाते हैं और यह यहाँ पर यह Arctic reason है जहाँ पर polar bear पाए जाते हैं तो इतनी clarity का होना बहुत ज़रूरी है किसी bio student के लिए जब हम किसी environment के study करते हैं तो environment में पाए जाने वारे factors को हम broadly दो category में divide करते हैं biotic factors और abiotic factors बायो means life तो जितने भी living organisms हैं plants, animals, bacteria, fungi तो यह सब biotic factors होते हैं उस particular environment के और abiotic किसी भी term के आगे अगर हम a prefix लगा दे यानि कि absence तो absence of life यानि कि non living factors तो किसी environment के जो non living factors होते हैं उन्हें हम abiotic factors कहते हैं जैसे light, temperature, soil, water तो यह सभी factors को हम abiotic factors कहते हैं तो हम कुछ major abiotic factors discuss करेंगे और सबसे पहले हम temperature discuss करेंगे तो यह एक बहुत ही important abiotic factor है क्योंकि यह directly control करता है working of enzymes को थोड़ा सा recall कीजिए कि जो enzyme की activity होती है वह temperature पे बहुत जादा depend करती है और हमें बहुत अच्छी तरह पता है कि जो enzymes होते हैं यह bio catalyst होते हैं और यह किसी भी organism के living organisms के metabolism को regulate करते हैं तो temperature एक बहुत ही important abiotic factor है यहां diagram में हमने यह जो diagram दिखाया है तो इसमें हम दिखाएंगे कि जो temperature को tolerate करने की छमता जो होती है किसी organism की तो उस पर base हम दो तरह के terms देते हैं stenothermal और urethermal organisms तो जो organism एक बहुत ही कम range के temperature को bear कर पाते हैं तो उन्हें हम कहते हैं stenothermal organisms और जो एक wide range को bear कर पाते हैं उन्हें हम कहते हैं urethermal organisms तो जैसे penguin तो penguin एक stenothermal organism है क्योंकि यह कि बहुत ही narrow range of temperature को ही यह सह पाएगा और उसी तरह से जो reptiles हैं तो reptiles भी stenothermal organisms होते हैं क्योंकि यह भी narrow range of temperature को ही सह पाते हैं तो लेकिन यहाँ पर फर्दर देखो हमने stenothermal जो दिखाया हुआ है हमने organisms उनको हमने further दो में classify किया हुए cryophilic और thermophilic जो lower range को सह पाएंगे organisms उन्हें हम cryophilic organisms कहेंगे जैसे penguin तो range तो narrow है लेकिन lower temperature की range जो है optimum है penguin के लिए और जो reptiles है इनकी range भी बहुत कम है नेरो range है लेकिन higher temperature की तरफ है तो reptiles को हम thermophilic कहेंगे और penguins को हम cryophilic कहेंगे cryo का मतलब होता है come temperature और thermo का मतलब है heat या ज़ाधा temperature तो यह तो हो गया stenothermal organisms के बारे में और फिर यह ure thermal जो wider range को range of temperature को bear कर पाते हैं mammals बहुत अच्छा example है इसी वज़े से जो mammals है वह है एक wide range of biomes में देखे जाते हैं desert में भी मिलेंगे और polar regions में भी मिलेंगे तो mammals ure thermal organisms हैं यहां एक और term लिखा हुआ है इस graph में optimum तो इसका ज़रा मतलब और बता देते हैं optimum का मतलब होता है कि वह temperature जिस temperature पे उस particular organism की activity सबसे जादा होगी या जब सबसे effectively उस temperature पे वह organism work करेगा तो वह temperature होगा उस particular species के लिए optimum temperature तो हम temperature से जब भी हम positive या negative की तरफ जाएंगे कम या जादा की तरफ जाएंगे तो वह organism survive तो जरूर कर पाएगा लेकिन उसकी efficiency कम हो जाएगी अब हम पढ़ेंगे effects of temperatures तो सबसे पहले तो growth क्योंकि हमने देख लिया है कि temperature direct control करता है activity of enzyme को तो enzymatic activity जादा होगी तो rate of growth भी उस organism का जादा होगा फिर metabolism यह भी बात हमने डिसकस कर ली है और reproduction तो maturation of bonnets and formation of gametes यह temperature पे depend करते हैं तो जैसे अगर आप human male का example ले लिजे तो human male को spermatogenesis के लिए body temperature से 2 degree कम चाहिए होता है इस वज़े से जो टेस्टिस होती है वे स्क्रोटम में present होती है जो कि extra abdominal bag like structure होता है स्क्रोटम तो स्क्रोटम में टेस्टिस present होती है human male के case में तो इस तरह से temperature reproduction को भी regulate करता है फिर distribution तो कुछ पर्टिकुलर organisms है वह एक पर्टिकुलर रीजन में ही पाई जाते हैं जैसे यह पर example के लिए हमने ice fish दिया हुआ है तो ice fish हमेशा cold water में मिलेगी और corals जो corals होते हैं वह हमेशा warm waters में मिलते हैं तो temperature directly control करता है regulate करता है organisms के distribution को भी फिर coloration जो organisms का color होता है तो जो warm और humid area में जो organisms मिलते हैं वह dark color के होते हैं और जो cool areas में होते हैं organisms वह light color के होते हैं फिर morphology जो हमारे external features होते हैं हम morphology कहते हैं तो जो हमारे जो body extremities होती है तो ज़जर है body extremities का मतलब बता देते हैं सबसे पहले´ जो हमारे kan न आग हैं finger tip है इन्हें body extremities कहते हैं तो जो body extremities होती है cold reason में तो वह छोटी होते हैं short होते सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है आपने अगर कभी ध्यान दिया हो जब सर्दियों में नाक सबसे ज़्यादा ठंडी होती है और जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वह कान ढाकने के लिए क्याते हैं कि कैप लगा लो मफलर पहन लो ताकि क्योंकि कानों से बहुत ज़्यादा हीट का लॉस होता है तो जो हमारी बॉड़ी एक्स्टिमिटीज होती है तो इन रीजन से सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है तो इस वज़े से जो और्गनिसम्स के कान छोटे होते हैं औ और इस टर्म को इस particular feature को हम allen's rule भी कहते हैं क्योंकि allen 9 के scientists ने सबसे पहले इस बात को discover किया था या बताया था तो इसे हम allen's rule भी कहते हैं दूसरा important abiotic factor है water तो water plants की productivity और distribution को खासतोर से control करता है और जब हम animals की बात करते हैं या और भी organisms की बात करते हैं तो हम यहाँ पे दो term के बारें बताएंगे Urehyeline और Stenopheline Heline का मतलब होता है salty water तो या concentration of salt in water तो जो organisms wide range of salinity को tolerate कर सकते हैं तो उन्हें तो हम कहेंगे Urehyeline organisms और जो organisms narrow range of salinity को tolerate कर पाएंगे तो उन्हें हम कहेंगे Stenopheline For example, जो strictly fresh water या strictly marine water organisms होते हैं उन्हें हम Stenopheline कहते हैं जो या तो केबल sea में मिलेंगे, ocean में मिलेंगे और या वह केबल नदी, pond या lake में मिलेंगे तो ऐसे organisms को हम Stenopheline organisms कहते हैं लेकिन जो histories में जो organism पाए जाते हैं उन्हें हम Urehyeline organisms कहते हैं अब histories क्या होती हैं? तो जो river जिस point पर ocean में आके मिलती है तो उस wide area को हम history कहते हैं जैसे गंगा जब यह Bay of Bengal में मिलेगी तो उस wide एक लाइन नहीं होती है जहां पर रिवर और ocean में मिल जाएगी एक wide area होता है जहां पर river और ocean मिल रहे होते हैं तो उस wide area को history कहते हैं तो जो history होती है उसमें salinity vary करती रहती है बहुत ज़्यादा vary करती है जब खासतोर से जब tides आते हैं यह river में पानी ज़्यादा है जैसे बरसात के दिनों में पानी ज़्यादा है तो बहुत और भी बहुत सारे factors होते हैं जिस वजाओं से जो history वारा reason होता है यहाँ पे salinity vary करती रहती है तो इस area में पाए जाने वाले organisms को हम ure haline कहेंगे क्योंकि यह एक wider range of salinity को bear कर पा रहे है यहाँ एक और important बात बता दें कि जो fresh water organisms हैं वे जादा समय के लिए sea में नहीं रह पाएंगे और जो sea वाले organism हैं, ocean वाले organisms हैं वे जादा समय तक fresh water में नहीं रह पाएंगे क्योंकि इनको osmotic problems होंगी osmotic problems का मतलब क्या है कि यह अपनी body fluid के osmotic regulation को control नहीं कर पाएंगे तो इस वज़े से जो animals होते हैं या तो वे strictly fresh water होते हैं या वे strictly sea water होते हैं केवल urehyaline organisms को छोड़कर जो की history वाले reason में पाए जाते हैं अब हम तीसरा abiotic factor discuss करेंगे light तो इस से related कुछ important बाते जानते हैं तो सबसे पहले तो आपको जरूर पता होगा sunlight is the ultimate source of energy on earth क्योंकि plants sunlight को use करके photosynthesis के थुरूँ food बनाते हैं और यह जो plants food बनाते हैं यह पूरी food chain फिर इसी food पर survive करती है और जो हम घने जंगलों की बात करते हैं तो वहाँ पर पाए जाने वाले herbs of shrubs जो small plants होते हैं जो कि overshadow कर लिए गए हैं tall plants से तो अब इनको भी sunlight चाहिए लेकिन इन तक sunlight बहुत ही कम पहुँच पा रही है क्योंकि बहुत घने जंगल है और tall plants की वज़े से जो sunlight है जो ground level तक नहीं पहुच पा रही है या बहुत कम पहुच रही है तो उस वज़े से जो घने जंगलों में ये जो small plants होते हैं herbs of shrubs होते हैं जो ये बहुत ही lush green color के होते हैं गाडे हरे रंके होते हैं क्योंकि इनकी leaves में concentration of chlorophyll बहुत ज़ादा होता है chlorophyll का concentration फिर ये बढ़ा लेते हैं तो ये एक तरह का adaptation है क्योंकि इन plants तक बहुत ही कम sunlight पहुचेगी और उसी कम sunlight से इन्हें अपना खाना बना लेना है तो इन्होंने अपने आपको adapt किया तो इन्होंने chlorophyll का concentration बढ़ा लिया तो इसी बज़े से जो घने जंगल होते हैं उनके जो plants होते हैं वह lush green color के होते हैं बहुत ज़ादा हरे भरे होते हैं next important point है कि जो plants होते हैं वह capable photosynthesis के लिए नहीं और भी बहुत सारी बाते हैं और भी बहुत सारी चीज़े होते हैं जो light control करती है regulate करती है तो photoperiodism देखा जाता है plants में तो कुछ plants seasonal होते हैं तो वह किसी particular season में ही उनमें flowering होगी तो ऐसा कि होता है कि जो light period होता है वह regulate करता है flowering को तो कुछ plants को longer light period चाहिए तो बहुत केवल गर्मियों में flowering होगी कुछ plants को shorter light period चाहिए तो उन plants में फिर सर्दियों में ही flowering होगी तो जो photoperiodism भी बोलते हैं इसको तो photoperiodism कुछ plants में flowering को regulate करता है उसी तरह से जो animals होते हैं तो animals में एक तो जो diagonal rhythm होती है diagonal rhythm याने कि day और night की rhythm कुछ animals diurnal होते हैं कुछ animals nocturnal होते हैं तो जो animals की जो activity होती है day और night activity वह भी light से regulate होती है और कुछ animals seasonal breeder होते हैं तो उस case में भी जो उनकी reproduction की जो timing है तो वह भी photoperiod द्वारा ही regulate होती है और कुछ animals migrate करते हैं तो उनकी जो migration से related जो activity होती है वह भी light के द्वारा ही regulate होती है तो इस तरह से light बहुत important role play करती है कई तरह से plants और animals की life cycle को regulate करने में अब हम एक बहुत important topic डिसकस करेंगे spectral quality of light अगर आप 12th standard के student हैं और board के exam की त्यारी कर रहे हैं तो इस information से बहुत important question बनता है तो spectral quality of light की जब हम discussion करेंगे तो हमारा पूरा focus रहेगा यह visible जो light होती है जो की बहुत important role play करती है photosynthesis में और spectral quality खासतोर से बहुत important discussion हो जाता है जब हम या तो किसी बहुत deep lake की बात कर रहे हैं उसके ecosystem की बात कर रहे हैं या फिर ocean के ecosystem की बात कर रहे हैं क्योंकि जैसे जैसे हम ocean में depth में जाते रहेंगे वैसे वैसे जो light का penetration है वह कम होता चला जाएगा तो बहुत जादा deep में जाएगे तो वहाँ पर total absence of light हो जाएगा फिर तो जब absence of light हो जाएगा तो वहाँ पर उस depth से नीचे फिर कोई भी plant का presence है वो फिर हमें नहीं दिखाई देगी तो ये सारी बातें डिसकस करने से पहले एक बात जानते हैं कि किसी भी wave की जैसे यसे wavelength बढ़ती है वैसे जैसे उसकी energy कम होती चली जाती है तो जब हम visible light की बात करें विब्योर की बात करें तो जब हम violet से red की तरफ जाते हैं wavelength बढ़ती है इसका मतलब यह हुआ कि जब हम violet से red की तरफ जाते हैं तो energy कम होती है तो यानि कि जो red color की light है इसके जो penetration की छमता है water में वह बहुत ही कम है यह बहुत कम depth तक ही penetrate कर पाएगी ocean में या किसी deep lake में और जो blue color की light है यह सबसे deep तक चली जाती है क्योंकि इसकी जो energy है वह सबसे ज़ादा है अब यह जो penetration की छमता है यह regulate करेगी distribution of algae को तो यहाँ पर हमने तीन तरह की algae दिखाई है red, brown और green तो यह जो color होता है in algae का यह depend करता है कि इस algae में कौन से तरह के pigments पाए जा रहे है तो क्योंकि red algae में एक pigment होता है phycobilin तो phycobilin pigment होने की वज़े से यह blue light को ज़ादा absorb करता है तो इस वज़े से जो red algae है यह deepest ocean तक में पाई जाती है जो ocean में बहुत गहराई में भी हमें red algae देखने को मिलेगी और cable कुछ depth तक ही हमें brown algae मिलेगी और superficial layers पर हमें cable green algae मिलती है तो इस तरह से spectral quality of light यह algae के distribution को भी regulate करती है तो यह एक बहुत important question बनता है इस information से board के exam अभी हमने abiotic factors discuss करें और हम देखेंगे कि organisms किस तरह से respond करते हैं इन abiotic factors के प्रती तो सबसे पहले तो यह है कि जो living organisms होते हैं वह अपने internal environment को uniform रखने की चमता दिखाते हैं वह पूरी कोशिश करते हैं कि जो उनका internal environment है वह uniform रहे क्योंकि अगर वह अपना internal environment को regulate करते हैं तो उनकी efficiency फिर maximum होती है जिसको हम optimum भी बोलते हैं तो वह अब पूरी कोशिश करते हैं कि उनका जो internal environment है खास्तों से temperature और osmotic जो body fluid का जो osmotic concentration है तो इनको regulate करने की चमता दिखाते हैं और इस process को फिर हम homeostasis कहते हैं तो homeostasis actually एक energy demanding procedure है बहुत energy लगती है लेकिन उसके बावजूद भी जो organisms हैं वे homeostasis को show करते हैं योगि internal environment को regulate करने में उनकी efficiency बढ़ती है और खास्तों से जब हम heat loss या heat gain की बात करें तो इसका direct connection होता है surface area से तो अगर कोई छोटा animal है तो उस animal के volume की अपेक्षा surface area जादा है थोड़ा सा mathematics है यापर अगर size कम होता है तो surface area volume ratio जादा होता है volume की अपेक्षा surface area और size अगर छोटा है organism का तो surface area volume जादा है और अगर बड़ा organism है तो surface area volume ratio कम है तो इसी calculation को देखते हुए जो ठंडे जो जगाएं होती हैं जो जहां पर ठंड जादा पड़ती है colder environment में heat loss को prevent करने के लिए वहाँ पर जो पाया जाने वाले organisms हैं usually वो बड़े size के होते हैं जैसे polar reason में छोटे organisms नहीं मिलते हैं polar reason में छोटे organism नहीं मिलेंगे अधिकतर बड़े size के organisms मिलते हैं क्योंकि surface area volume ratio जो है maintain रहेगा जिसके वाज़े से heat loss के chances कम रहेंगे इस graph में हमने दिखाया है कि organisms किस तरह से respond करते हैं environmental factors के प्रती तो यहां पर यह हमने environment gradient दिखाया हुआ है यह environment factor का optimum range है तो जिस range पर और यहां पर यह population size दिखाया हुआ है तो अगर optimum range है किसी particular जगा पर तो उस optimum range में जो organism की population होगी वो सबसे ज़ादा होगी और organism की growth और fitness भी सबसे ज़ादा होगी जैसे यह से optimum से हम ज़ादा या कम की तरह बढ़ते हैं वैसे वैसे population का size कम होता चला जाएगा और बहुत ही ज़ादा extremes पर फिर वह population वो particular species की population फिर बिलकुल ही absent हो जाएगी जो कि उसके beyond फिर वह है उस environmental condition को bear नहीं कर पा रही है दोनों तरफ positive तरफ भी और negative तरफ भी अगर temperature को अगर हम देखें तो एक optimum temperature पे सबसे ज़ादा population होगी या एक optimum temperature पे सबसे ज़ादा growth होगी उस particular organism भी लेकिन जैसे हम temperature बढ़ाएंगे वैसे वैसे population कम होती चले जाएगी और एक particular temperature के beyond फिर population बिलकुली खतम हो जाएगी उसी तरह से यहाँ पर जैसे हम temperature कम करेंगे तो organisms कम होते चले जाएगे और एक particular temperature के beyond और अगर कम करते हैं तो फिर organisms उस temperature पे survive बिलकुल भी नहीं कर पाएगे तो इस graph में हमने organisms का response दिखाया है किसी particular environmental factor के gradient पे इस graph में हमने दिखाया है कि organisms adverse situations को किस तरह से face करते हैं तो दो तरह के organisms होते है regulators और conformers दोनों discuss करेंगे तो जैसे यह पहला graph दिखाया हुआ है regulators का यह जो एक graph है यह regulators का है तो यहाँ पर यह external environment है और यहाँ पर internal environment है तो कोई भी जैसे osmolarity ले ले लेते हैं तो environment में osmolarity और जो body fluid है उसकी osmolarity तो environment में जो osmolarity है वो vary कर रही है तो यह जो organisms है जो regulators है यह अपने internal जो body fluid की osmolarity है वह constant ही maintain रखेंगे वह constant maintain रखेंगे वह उस osmolarity को regulate करेंगे तो यह तो होते है regulators अब जैसे temperature का example ले लेते हैं कि external environment में temperature लगातार बढ़ रहा है लेकिन एक particular range तक वह जो organisms होंगे वह अपने body temperature को maintain करेंगे constant रखेंगे जैसे mammals तो वह external environment के हिसाब से अपना body temperature को कम या जादा नहीं होने देंगे एक particular range तक वह अपने body temperature को maintain करने की कोशेश करते रहेंगे तो ऐसे organisms को हम regulators कहते हैं इनके opposite conformers होते हैं conformers वो अपने जो भी external environment है उस हिसाब से अपने internal environment को change करते हैं जैसे अगर जो external environment में temperature change हो रहा है तो उनका जो body temperature है वह भी change होता चला जाएगा वह उसे regulate नहीं कर पाएंगे तो ऐसे organisms को हम कहेंगे conformers तो यह दो strategies होती हैं दो तरह के organisms होते हैं regulators और conformers अभी आगे और detail में इन दोनों groups के बारे में discuss करेंगे regulators और conformers के बारे में कुछ important points discuss करते हैं तो सबसे पहले regulators के बारे में जानते हैं तो जितनी भी categories हमने discover कर ली है organisms की उसमें केवल birds और mammals यह दो categories हैं जो regulators होते हैं बहुत ही छोटा percentage है जो regulator होते हैं और खासतर से mammals की बात करें तो यह बहुत wide distribution है mammals का तो बहुत केवल इस वज़े से हैं क्योंकि यह अपना body temperature constant maintain कर पाते हैं इसी वज़े से यह सहारा desert से लेकर Antarctica हर तरह के बायों में देखे जाते हैं फिर जो mammals हैं हम सभी जानते हैं कि जब temperature बढ़ता है 37 degree से उपर चला जाता है क्योंकि 37 degree हमारी body temperature होता है उससे अगर उपर चला जाता है external temperature तो sweating शुरू हो जाती है और sweating एक mechanism है body temperature को कम रखने का और उसी तरह से अगर 37 degree से कम होता है external temperature तो shivering शुरू हो जाती है तो shivering भी एक mechanism है body temperature को बढ़ाने का तो इस mechanism के through mammals अपना body temperature regulate करते हैं अब conformers की बात करें तो 99% organisms हैं दुनिया में 99% animals और लगबख सभी plants ये अपने जो internal body environment है उसको constant रखने का इनके पास कोई खास mechanism नहीं है इनका body temperature surrounding temperature के हिसाब से बदलता रहता है उनके पास ये mechanism नहीं है और जो aquatic organisms हैं इनका जो body fluid है उसका osmotic concentration भी ये change करते रहते हैं surrounding water के osmotic concentration के हिसाब से तो लेकिन जो conformers हैं इनकी efficiency reduce होती है stressful conditions में तो ये कुछ important points है regulators और conformers के बारे में अभी अभी हमने regulators और conformers को compare किया और देखा कि regulators wide range में अपनी efficiency को maintain कर पाते हैं homeostasis के द्वारा तो जब homeostasis इतना beneficial है survival में तो अब question ये उठता है कि हर organism इस mechanism पो develop क्यों नहीं कर पाया तो इसका answer ये है कि homeostasis energy के terms में एक बहुत ही expensive process है बहुत huge cost पे करनी पड़ती है homeostasis की energy के terms में और हर organism अभी उस level तक नहीं evolve हुआ है कि वह उतनी huge cost को दे सके उतनी huge cost को spend कर सके in terms of energy अभी अभी हमने discuss किया कि काफी जो organisms हैं बहुत बड़ा percentage organisms का जो conformers हैं और बहुत ही narrow range में वह अपनी efficiency को maintain कर पाते हैं तो अब हम discuss करेंगे कि फिर यह adverse situations में यह किस तरह के adjustment करते हैं तो अभी हम discuss करेंगे short term adjustment short term adjustment का मतलब यह है कि जब थोड़े समय के लिए कोई adverse situation आती है उनकी life में तो वह किस तरह का adjustment करते हैं तो सबसे पहली strategy है migration तो वह migrate कर जाते हैं बहुत अच्छा example है Siberian cranes का जरूर सुना होगा अपने नाम Siberia से आते हैं यह रशिया का जो ठंडे इलाके हैं मैप में दिखाया था जब discussion शुरूर किया था तो Siberia से यह इंडिया आते हैं इंडिया में राजिस्थान में भरतपुर सेंचुरी है वहाँ पर यह काफी देखे जाते हैं Siberian cranes तो जब वहाँ ठंड पढ़नी शुरूर हो जाती है तो वह वहाँ से migrate क को avoid करने के लिए फिर दूसरा होते है suspension of activity suspension of activity का मतलब यह है कि उस थोड़े समय के लिए वह अपनी activity को suspend कर देते हैं तो वह बिलकुल मतलब एक तरह से inactive हो जाते हैं तो बहुत अच्छे एक्जामपल है hibernation and estivation hibernation का मतलब है winter sleep और estivation का मतलब है summer sleep तो जो cold-blooded animals हैं जो अपने body temperature को maintain नहीं कर पाते हैं वह यह दो strategies को अपनाते हैं hibernation जब बहुत ठंड हो जाती है या बहुत जादा गर्मी पड़ती है तो वह sleep में चले जाते हैं वह सो जाते हैं तो इस तरह से वह उस adverse condition को avoid करते हैं और hibernation के दौरान breathing और heartbeat यह बहुत ही slow हो जाती है और जो stored food है वही consume होता रहता है और वह उस organism की life को maintain करता है और जो warm-blooded animals हैं वहे भी hibernate करते हैं जैसे polar bear जो यह warm-blooded है mammal है उसके बावजूद भी hibernation में जाता है जब polar regions में बहुत जादा ठंड पड़ रही होती है तो कुछ warm-blooded animals हैं वहे भी hibernate करते हैं लेकिन वह extreme जब adverse conditions होती हैं तब यह hibernate करते हैं फिर diapause यह important term है diapause का मतलब होता है जब developmental stage में suspension आये जब जैसे कोई insect का pupa है तो pupal stage में वह inactive हो जाता है क्योंकि अब thund आ गई है फिर से development उसके अंदर शुरू हो जाएगा और time से जो एक insect है या butterfly है उस pupa से बाहर आ जाएगी तो diapause का मतलब है कि जब कोई developmental stage जब कोई suspend हो तो उसे हम diapause कहते हैं जो कि हमें insects में देखने को मिलता है फिर spore formation यह हमें bacteria और fungi और कुछ lower plants हैं उनमें हमें यह strategy देखने को मिलती है तो जब adverse situation होती है तो यह spore बना लेते हैं तो इस तरह से जो organisms हैं वे अपने adverse situation को avoid करते हैं या कह लिजी adverse situation में अपनी life को maintain करते हैं करते हैं झाल